अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं unit 13 practical geometry, जिसमें हमारे पास ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करने होते हैं। जब हमारे पास साइड्स गिवन हो या एंगल गिवन हो तो उसमें हमारे पास केसेस हैं कि जब दो साइड गिवन हो या जो दो एंगल्स गिवन हो तो उस हिसाब से हमारे पास पहले एक एग्जाम्पल है। तो केस ये है कि एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है जब दो साइड और एक एंगल गिवन हो जो कि उन दोनों साइड्स के बीच में हो। जैसे दो साइड्स होती हैं उनके बीच वाली एंगल जो होती है, तो यानी उनके अपोजिट वाली साइड एंगल नहीं हो, यानी उन्हीं दो साइड्स के बीच वाली एंगल हो। तो ए बी साइड है, ए सी साइड है, एंगल ए है 75, तो हम ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो पहले कोई भी आप इन दोनों साइड्स में से ए बी या ए सी में से कोई भी एक साइड जो है वह बना लें। तो स्टेप्स भी आप लिख सकते हो जो कि आपने फॉलो करने होंगे कि draw a line, draw A B 4.8 centimetre, ठीक है। तो ये हम स्केल की मदद से 4.8 सेंटीमीटर की लाइन बनाएंगे। तो ये हमने ए बी बना लिया 4.8 सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो उसके बाद है ए सी हमने बनाना है 3.2 सेंटीमीटर का, लेकिन एंगल ए जो है वो हमारे पास कितनी है 75। देखिए आप ट्रायंगल बनाने जा रहे हैं ना हम, तो ये ए बी हो गया, तो बाकी यहाँ से एक लाइन बनेगी कोई भी, यहाँ पे सी पॉइंट होगी, सी को बी से मिलाना है, सी को ए से मिलाना है। तो हमारे पास ए सी का जो है वो लेंथ गिवन है 3.2 सेंटीमीटर और एंगल ए 75, यानी इसी ए सी और इस ए बी के बीच वाली एंगल जो है हमारे पास गिवन है, उन्हीं दो साइड्स की इंक्लूडेड एंगल गिवन है। तो पहले आप ये मार्क कर लें कि 75 का एंगल यहाँ पे कहाँ पे आ रहा है, तो उस हिसाब से हम 3.2 सेंटीमीटर का लाइन जो है वो बना लेंगे। तो प्रोटेक्टर की मदद से यहाँ पे ए पॉइंट पे, ए वर्टेक्स पे हम 75 एंगल का मार्क लगाएंगे। तो ये प्रोटेक्टर हमारे पास, इस हिसाब से हम 75 एंगल का जो है वो पहले मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पे 75 का एंगल बन रहा है यहाँ पे, तो ये भले आप लाइन जो है वो पूरी बना लें, लेकिन हमें ये एसी जो है वो 3.2 सेंटीमीटर का चाहिए, तो वो हम स्केल की मदद से कर लेंगे। यहाँ पे आ गया 75 एंगल जो कि हमारे पास गिवन था, ठीक है ना। अब यहाँ पे 3.2 सेंटीमीटर का हमें जो है लेंथ चाहिए, जिसको हम सी पॉइंट का नाम देके उस सी को फिर बी से मिला देंगे। तो ये 3.2 सेंटीमीटर हम स्केल की मदद से बना लेंगे। यहाँ तक आ गया इसका 3.2 सेंटीमीटर। अब आपने क्या करना है, इस पॉइंट को सी का नाम देके फिर सी और बी को आपने मिला देना है। ये हो जाएगा आपका रिक्वायर्ड ट्रायंगल, जिसमें आपके पास दो साइड और इंक्लूडेड एक एंगल गिवन था, ठीक है ना। ये मेजरमेंट का पता हो ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये आ गया ट्रायंगल। ये दूसरा केस देखें आपके पास है कि जब आपके पास दो एंगल्स हों और एक साइड हो वेयर एंगल्स आर, यानी उन्हीं दो एंगल्स जिस पॉइंट्स पे, जिन वर्टेक्स पे बन रहे हो ना, उसी की साइड आपके पास गिवन हो। जैसे ये एंगल ए गिवन है, एंगल बी गिवन है, तो साइड आपको ए बी गिवन है। तो ये बहुत आसान है आपके पास। आपने सिर्फ क्या करना है, पहले ए बी साइड जो है वो बना लेनी है आपने। ये आपके पास 5.5 सेंटीमीटर ए बी का लेंथ आ गया। अब आपने ए पे बनानी है 75 एंगल और बी पे बनानी है 40 एंगल। फिर वो जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगी तो वो हमारे पास एक कंप्लीट ट्रायंगल आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने ए पे जो है वो 75 का एंगल बनाना है, तो ए पे इसका सेंटर रख के हमने 75 का एंगल यहाँ पे मार्क कर दिया और उसके बाद यहाँ पे 40 का एंगल, ठीक है। ये यहाँ से इस तरफ से आप काउंट करोगे, प्रोटेक्टर में यहाँ पे दो होते हैं यहाँ पे नंबरिंग, जैसे यहाँ से 0 से 180 पे ख़त्म होता है, यहाँ से दूसरी साइड पे आपके पास 0 से इस तरफ 180। तो आप अगर 40 बनाने चाह रहे हो तो अब आप यहाँ से काउंट करोगे, तो ये आ गया 40 यहाँ पे। अब इन दोनों एंगल्स को आपने जो है फिर एक्सटेंड कर देना है। जैसे ये पहले मैं 75 वाली को मिला दूँ तो एक साइड यहाँ से हो जाएगा और दूसरा जब मैं इस 40 एंगल को कंप्लीट करूँगा तो वो जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी वही हमारी सी पॉइंट हो जाएगा। ये वाला सी पॉइंट हो गया, यहाँ पे हो गया 75 और यहाँ पे हो गया 40, ये आपके पास ट्रायंगल आ गया। ये जो पॉइंट्स हम जिस रूल्स के हिसाब से हम बनाते जाते हैं ना, वो आपने लिखने भी होते हैं कि draw A B line 5.5 centimetre, take centre A and make an angle of 75 and take angle, uh, take center B and make an angle of 40, and the lines, the lines which are making the angles will intersect at point C and join AC and join BC, it will be the required triangle ABC. ये एक एग्जांपल देखें, यहाँ पे भी आपके पास एंगल दो हैं लेकिन साइड जो है आपके पास वो इन्हीं ए बी से मिलकर नहीं बन रही, जैसे यहाँ पे हो रहा था ना वैसे यहाँ पे नहीं है, बी सी साइड है और एंगल ए और बी है आपके पास। तो इसमें सिंपली आपने करना क्या है कि इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व करना है कि बी सी आपके पास अगर साइड गिवन है तो उसके लिए एंगल बी चाहिए और एंगल सी चाहिए। जैसे ए बी था ना, एंगल ए था हमारे पास और एंगल बी था, तो बी सी के लिए एंगल बी चाहिए और सी चाहिए। तो ए एंगल है आपके पास, बी एंगल है, तो सी एंगल आप आसानी से फाइंड कर सकते हो क्योंकि ट्राइंगल में आपके पास जो है वो तीनों एंगल्स का सम कितना होता है, angle A plus angle B plus angle C 180 होता है। तो 65 प्लस 40, इसको करके आपने 180 में से माइनस कर देना है तो एंगल सी आपको मिल जाएगी। 65 और 40 कितना हो जाएगा, अ, 105, वो उस तरफ जाके होगा उससे माइनस, तो एंगल सी आपको मिल गई 75। अब एंगल सी भी है आपके पास और एंगल बी भी है आपके पास, तो बी सी आपने बना के एंगल बी बनानी है 40 और एंगल सी बनानी है 75। तो इस तरह आपके पास जो है वो ये ट्रायंगल आ जाएगा, बी और ये सी है, ठीक है, यहाँ पे 40 और यहाँ पे 75। इसका थर्ड केस देखें आप, जब आपके पास दो साइड हों और एक angle opposite to any given side. पहला पहला केस हमने किया था जिसमें दो साइड थी और उन्हीं के बीच वाली कोई एंगल थी हमारे पास। अभी उन्हीं दो साइड के बीच वाली एंगल नहीं है, उन्हीं दो साइड में से किसी भी एक साइड की अपोजिट एंगल आपको गिवन होगी। जैसे ए बी है, बी सी है, तो इनके बीच वाली एंगल जो है ना वो बी होगी। जैसे इसमें ए बी में बी आ रहा है, बी सी में बी आ रहा है, तो उनकी बीच वाली एंगल बी होगी, वो नहीं गिवन आपको, आपको एंगल ए गिवन है। तो उसके लिए आपने किस तरह ट्रायंगल बनाना है वो देखिएगा। पहले आपके पास जो दो साइड गिवन है उनमें से कोई भी एक साइड जो है वो आप ड्रा कर लें। ए बी साइड मिसाल के तौर पे हम पहले ड्रा कर लेते हैं। ये आ गया हमारे पास ए बी साइड 5.3 सेंटीमीटर का और बी सी जो है वो 3.7 सेंटीमीटर का, यानी बी सी इस तरफ, ये किस तरफ होगा, कहाँ पे होगा 3.7 सेंटीमीटर, वो यहाँ पे एंगल ए डिसाइड करेगा। तो पहले आप एंगल ए 40 का जो है वो एक मार्क बना लें कि एंगल ए जो है वो यहाँ पे लाइन 40 डिग्री की हो, तो ये पहले आप 40 डिग्री बना लें, फिर यहाँ से जो है वो हम 3.7 सेंटीमीटर को देख लेंगे। तो एंगल ए पे हम 40 बना लें। इस पॉइंट पे आ रही है एंगल 40, तो आप इसको मिला के एक लाइन बना लें। ये आ गया 40 डिग्री एंगल आपके पास। ये आपने स्टेप भी लिख लेने हैं ना कि draw a side A B 5.3 centimetre and take centre A and make an angle of 40। अब देखें आपको बी सी जो बनाना है वो 3.7 का बनाना है, तो बी सी 3.7 यहाँ पे आपके पास अगर कहीं दो पॉइंट्स पे आता है तो आपने दोनों पॉइंट्स को कंसीडर करना है। जैसे मैंने ये आर्क जो ओपन किया हुआ है इसका, अ, कंपास का वो 3.7 सेंटीमीटर का है, तो यहाँ पे देखें हम 3.7 सेंटीमीटर अगर देखें तो ये दो जगहों पे आ रहा है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे इसको भी लेना है, यहाँ पे भी 3.7 सेंटीमीटर आ रहा है और ये यहाँ पे भी 3.7 सेंटीमीटर आ रहा है। तो यहाँ पे दो आपको सी की पॉइंट्स जो है वो मिल गई हैं। इसको आप सी का नाम दे दें, इसको आप सी डैश का नाम दे दें। आप इन दोनों को मिलाओगे तो ये ट्रायंगल दोनों पॉसिबल हैं आपके पास।
एक ये ट्राइंगल हो गया, यहाँ पे भी 3.7 सेंटीमीटर है, ये भी 40 का डिग्री है, यहाँ पे 5.3 है। एक आपके पास ट्राइंगल ये भी पॉसिबल है, यानी यहाँ पे दो ट्राइंगल पॉसिबल हो जाते हैं। ये भी 3.7 सेंटीमीटर का है क्योंकि हमने आर्क जो लिया था वो 3.7 सेंटीमीटर का लिया था। अब इसमें ए सी इसका और ए सी डैश का, इसका लेंथ का फ़र्क आ सकता है, लेकिन ट्राइंगल जो हमारे पास जो, अ, गिवन चीज़ें थी उन हिसाब से ये दोनों ट्राइंगल्स आपके पास पॉसिबल हैं। इसमें एक और एक एग्जाम्पल है आगे, उसमें ट्राइंगल पॉसिबल ही नहीं होता, वो मैं आपको यहाँ पे ही बता देता हूँ। जैसे हमने यहाँ पे ए बी बनाया 5.3 सेंटीमीटर, एंगल ए लिया 40। अगर ये लेंथ जो है, जो कि बी सी हमारे पास 3.7 थी, ये अगर कम होती, 2 होती या 2.5 समथिंग होती, तो आप अगर यहाँ पे रख के इसको बनाते ना इस तरह, यानी मिसाल के तौर पे 2.5 गिवन होता बी सी हमारे पास, तो ये उस साइड को कट ही नहीं करती इसको जो 40 पे बन रहा है। तो आप कहते कि भाई ये ट्रायंगल आपके पास पॉसिबल है ही नहीं, ये बन ही नहीं सकता कि जिसमें ए बी 5.3 हो और एंगल ए 40 हो और बी सी की लेंथ जो है वो 2 या 2.5 समथिंग हो, तो वो पॉसिबल ही नहीं होगा।